दोस्तों नमस्कार मैं रजनिश कुमार पीवीर एक्वा कल्चर फार्म से कैसी मेरे पीवीर एक्वा फैम जो अपस्वर्श्थ है और मस्थ हैं दोस्तों एक मत्यसर पालक किसा इन भाई ने रिक्वेस्ट किये कि सर्ज्ज जो हमारा FCR फीड कर्वर्जन डेशो है उसको हम कै इसे और अच्छा करें तो और उसको इंप्रूव करने के लिए मैं आपको कुछ तीन चार बेसिक्स पॉइंट्स बताने वाला हूं वैसे मैं बहुत सारी वीडियो में बातों को जिक्र कर चुका हूं FCR या फीड क्वालिटी फीड कॉंटिटी के वर एक चीज़ पर डिपेंड नहीं करती सबसे पहले हमें पतावना चीए कि हम किस प्रजाती की मचली किस टेक्नोलोजी में प्रजाती से मतलब है वो कार्प्स केटागरी है कैटफिश केटागरी है टेक्नोलोजी का मतलब है आप उसको आरेस में पाल रहे हैं बैया फोला को कि फाल रहे हैं प्रीटेस में और ऊसे बड़ी इंपधि बात कि वह हो्मचली हैं वह किस अभी लाइफ स्टेज में और इंचारों कॉम्बिनेशन को धियान में रखते हुए अच्छी वीड कंपनी फोरा डिजाइन कर तो दोस्तों अच्छे फीर्ड या एक एक टाग्री फीड की खासती यह है उसके अच्छे इंपूर्स की जो कारण है वो उसके जो फोर्मूला जिसने डिजाइन किया है जिसने ड्राइड किया है जो उसका nutritionist है वो उसके डिपेंड करता है कि वो पूरा उसका पूरी R&D करें रिसर्च करें उसके हिसाब से इंग्रिडेंट के साफ से वो फोर्मुला और टैंप्रेचर को हमेशा दिमाग में रखते हुए वो फोर्मुला डिजाइन करें इंग्रि कि जो भी यूट खिला रहे हैं चाहए आप 22 का खिला एंचा एक्थार प्रोटीन खिलाइए चोविस के लाएँ चाहए एक्टार इस क्लाइट इस क्लाइटीस 32 कि उसमें डाइजिस्टेबल प्रोटीन कितना है ऐवरेज जणरली सबका सबतर पर संट करी Be भी डाइजिस्टिबल प्रोटीन है अच्छी एकटागरी इंस कंपनी से बात कर रहा हूं मैं तो मेरी बहुत सारे न्यू बिगनर्स न्यू एंटरप्रणरों से यह रिक्वेस्ट है फीड पे सबसे कम दिमात लगाएं एक अच्छे फार्मर को एक अच्छी एकटागरी कंपनी के फीड को यूस करें एक दो कल्चार निकाल लें जब उन्हें लगे कि अब उनका कंजप्शन बहुत जादा हो रहा है तो फीड यूनिट फीड प्लांट के बारे में कुछ सोचे जो किसान भाई केवल फर्स्ट एयर में फीड यूनिट का प्लांट कर रहा है जिसने मचली नहीं पा लिया तो उसको बिजनस एंगल से देखे अधरवाइस फीड यूनिट में जैसे फिश्वारी में बहुत बंदे फेल हो जाते हैं फीड यूनिट में भी सेम प्रोसेसर फेल होने के लिए तीसरी बड़ी इंपोड़न बात ध्यान रखेगा कि जब भी मचली को फीडिंग कराएं टाइम और प्लेस हर रोच टाइम और प्लेस चेंज ना करें उससे मचली को परेसानी होती है स्ट्रेस में आती है आप ये बेसिक तीन बाते बड़े इंपोड़न साइज हर्वेस्ट कर दें आप ये बिल्गुल फोकस ना करें कि आपको अपनी मचली 2 किलो की करनी है तीन किलो की करनी है बैस्क मार्केटेबल साइज इस बड़ेस्ट प्रोफिटेबल साइज दा 800 ग्राम ये बेसिक फोलो करें जो बिगनर्स है तभी वह फिश नहीं माइलिस्टोंस नहीं लाइन आइटम नहीं अपने गोल सेट कर पाएंगे और अच्छा प्रॉफित अच्छा मुनाफ़ा मुख कर पाएंगे बने रहें अपने पी यूटूब चैनल पर और जानके रहें फिस फार्मिंश लेटेट बातें और किसी किसान भाई की हमें कुछ भी करके इंडस्ट्री डवलप करना है आने वाले एक डिकेड में धन्यवाद